हेलो एब्रिवन आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पेशल बंडा की सबजी इसके आगे पनीर भी आपको फीका लगेगा और सबसे खास बात इसकी यह है कि यह सबजी पूरी पराठा चावल रो हमने हाँ यह सबजी ले लिया है फ्रेंड्स इस सबजी को आपके तरफ क्या बोला जाता है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा कुछ लोग इसे बड़ी अर्वी बोलते हैं मेरे तरफ इसे बंडा बोला जाता है आपकी तरफ क्या बोला जाता है जरूर बताएगा तो जब हम इसे छीलते या काटते हैं तो हाथों में बहुत बुरी वाली खुजली होने लगती है तो तेल लगा के छीलने से हाथों में खुजली नहीं होती है तो अब हम इसका छीलका हटा लेंगे छीलका हटाने के लिए knife का यूज करेंगे friends ये pillar से बहुत मुस्किल से इसका छिलका निकलेगा क्योंकि ये थोड़ा सा चिपचिपा होता है और छिलका इसका पतला होता है लेकिन ये hard होता है ये जो सबजी होता है तो छिलका अच्छे से हम knife की help से हटा आलेंगे अब बीना धूले इसे काटना है क्योंकि अगर जो इसे धूलेंगे तो ये ज़्यादा चिपचिपा हो जाएगा काटते time hard से फिसलेगा तो बीना पानी में गीला किये इसे हम पहले काट लेते हैं तो काटने के लिए आप जैसा इसे छोटा बड़ा पीस करना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसे काट सकते हैं तो मैं इसे इस तरीके से काट लेती हूँ आपको मैं काट के दिखाते हूँ ये देखिए इस तरीके से इसे छोटे छोटे पीस में मैं काट लूँगी छोटे पीस में काटने से ये बहुत जल्दी से कूख हो जाता है तो यहाँ देख सकते हैं ये चिपका हुआ है क्योंकि बहुत ज़्यादा ये चिपचिपा होता है और ऐसा तरीका मैं बताऊंगी इस सबजी को बनाने का कि ये जो है बिलकुल चिपचिपा नहीं लगेगा बहुत ही टेस्टी ये सबजी बनके तयार होगी तो यहाँ हमने सारे सबजी को काट लिया है ये देखिए तो अब हम इससे पहले पानी से धूल लेंगे तो पानी से इसे मैंने धूल लिया है तीन-चार पानी से अच्छे से वस करके इसे पानी में आप रग दे या छन्नी में छान के रग दे ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए जब तक इसका पानी अच्छे से निकलेगा तब तक हम मसाले की तयारी कर लेते हैं तो एक प्लेट में मैं आधा चम्मच साबुद धनिया ले ले रही हूं आधा चम्मच साबुद जीरा ले ले रही हूं और मैंने लिया है चार सुखी लाल मिर्च ये तीखी वाली लाल मिर्च है जैसा आप तीखा खाते हैं उसापसे आप लाल मिर्च जिसमें डाल सकते हैं दो चम्मच पीला सरसो ले लेंगे और आड़ से 10 काली गोल मिर्च ले लेंगे एक इंच डाल चेनी का टुकड़ा और अब मैंने ले लिया है एक काली वाली जो बड़ी लाइची होती है उसे डाल देंगे थोड़ा सा जावित्री एक छोटी लाइची यानि हरी वाली लाइची और दो लॉंग डाल देंगे आधा चमच मैंने साही जीरा और खसकस ले लिया है अब हम डालेंगे इसमें एक मुठी लस्टन जिसका छिलका अच्छे से हटा लिया है और फ्रेंड्स अब हम मसाले को पीस लेते हैं बिल्कुल फाइन पीस ना है तो ये देखिए अब हमारा मसाला पीस के त्यार हो चुका है मसाले में अब हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डा देंगे ये देखिए अब मसाले को हम साइड में रखते हैं और चलते हैं गैस की तरफ तो गैस पर मैंने एक कडाही चड़ा लिया फ्रेंड्स इसमें अभी पकोड़े हम लोग तले थे तो इसी में मैं इसे भी फ्राई कर लेती हूं तो अच्छे से जब तेल गरम हो जाए फ्राई करने से क्या होगा जो इसके अंदर चिपचिपा लिक्विट जैसा चीज होता है वो बिलकुल खतम हो जाता है बिलकुल फ्रेश सबजी बनके तयार होती है तो देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसका कलर आ चुका है बहुत बढ़िया ये फ्राई हो चुका है तो मेथी दाना डाल देंगे और इसे थोड़ा सा क्रैकल हो जाने देंगे जब मेथी क्रैकल हो जाएगा तब इसमें एक मीडियम साइज की प्याज को बारिक काटके डाल देंगे फ्रेंड्स आप चाहे तो यहां प्याज को पीस के भी डाल सकते हैं लेकिन मैंने इसको बिलकुल fine काट के डाल दिया है जब ये 80% प्याज भून जाएगी तब इसमें एक medium size के टमाटर को बारी काट के डाल देंगे और इसे भी हम 50% तक भून लेंगे जब टमाटर soft हो जाएगा तब हम मसाले अड़ करेंगे तो सबसे पहले टमाटर को soft करने के लिए स्वात के अनुसार नमक डाल देते हैं नमक डालते ही टमाटर और प्याज बहुत जल्दी गल जाता है तो देख सकते हैं बहुत soft हो चुका है टमाटर तो अब जो हमने मसाला पीस के रखा है इसमें हम डाल देंगे तो पूरा मसाला इसमें हम डाल देंगे प्लेट को धूलके एक चमच पानी और हम इसमें डाल देंगे ये देखिए और अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच कस्मेरी लाल मिर्च इस से बहुत अच्छा है इसमें कलर आ जाएगा तीखे पन के लिए हमने सूखे लाल मिर्च को मसाले के साथ पीस लिया है तो अब इसे अच्छे से भूनेंगे जब अच्छे से मसाला प्याज के साथ मिक्स हो जाएगा तब हम इसे लो फ्लेम पर ढखके पकाएंगे और फ्रेंट्स बीच बीच में इसे चेक करते रहेंगे तो फाइनली ये देखे फ्रेंट्स अब हमारा मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है ये देखे और मसाला भूनने के लिए हमने बहुत कम तेल का यूज किया है तो देख सकते हैं फ्रेंट्स मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है तो अब हम डालेंगे पानी तो जैसा आप ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी डालिएगा तो पहले थोड़ा पानी डालके इसको अच्छे से मसाले को हम सबजी के साथ मिक्स करते हुए ये देखे मैंने और पानी डाल दिया है और ग्रेवी इसकी बहुत ही परफिक्ट है आप अगर जो इससे गाड़ा चाहते हैं यानि थोड़ा सा लटपटा मसाला चाहते हैं सबजी के साथ तो थोड़ा कम पानी डालिएगा अब इसे कम से कम 5-6 मिनट हम ढखके low to medium flame पर पकाएंगे ताकि जो सबजी है बिलकुँछ soft पढ़ जाए तो ये देख गई थी ताकि सबजी को जब हम सर्व करें तो उससे इसकी garnishing बहुत अच्छी दिखे तो ये देखे फ्रेंट्स बहुत ही लाजबाब बहुत ही tasty ये हमारी सबजी बनके तयार हुई है यहां हमने थोड़े से तले हुए प्याज से भी इसको गार्निस कर लिया है प्याज के में भी बहुत tempting है जितना ये tempting है उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में स्वादेश्ट है तो फ्रेंट्स ये mostly चावल के साथ बहुत ही tasty लगती है वैसे पूरी पराठा सब के साथ इस सबजी को आप सर्व कर सकते हैं मैंने इसे पूरी के भी साथ सर्व किया था और राइस के भी साथ सुबह नाचते में पूरी के साथ और दोपहर के लंच में मैंने इसे राइस के साथ सर्व किया था देख सकते हैं बहुत ही लाजबाब ये हमारी सबजी बनके तयार हुई है खाने में बहुत ही tasty है तो फ्रेंट्स सबजी की ये recipe आपको कैसी लगी comment box में जरूर ब ऐसे ही latest और unique recipe के साथ next वीडियो में तब तक के लिए bye bye thank you for watching